तो कैसे हैं आप लोग ठीक है अभी जनवास्ट में आप लोगोंने मनाई कल है ना कली था ना उसके पहले क्या पढ़ रहे थे हम लोग जनवास्ट के पहले कि पढ़ा के भूल गए बेटा वहीं देखो मारकर रखा हुआ जाके लिए डस्टर और मारकर हम लोगों क्या जोटन कर रहे थे पृलिटिकल पार्टी ये पार्टी सिस्टम से रहे इंडिया तो उसमें हमने कुछ पढ़ भी लिया तो पहले आप यह समान विचार धारा के लोगों का ग्रुप है जो निसनल इंट्रस के लिए काम करते हैं और इनका मूह ल invej. सच्थ गया होता है सत्त प्रेशर ग्रूप्स और पुलिटिकल पार्टी में क्या डिफरेंस होता है प्रेशर पार्टी यह बेरी गुड एड पार्टी सिस्टम्स तो चिक है मेन इनका काम है सत्ता की प्राप्ति किनका प्रोडिकल पार्टी इच खा अब आपने उनके टाइफ भी समझा पहले तो आपने डिफिनिशन समझी माई काईबर के अनुसार एडवन्ट बर्क के अनुसार है ना अब फिर आपने संख्या के अधार पे यह देखा कि दल राजि समय इंडिया में multiparty system इंडिया में है और dual party system का बेस्णपल कौन सा देश है आंरी का और कौन-कौन सी दो पारटी आं अमरीका की डृपबलिक्स रं झाल डेमोगेट्स यह याद रखनादाना है क्योंकि अमरीका इसन चल रहा एं टिक है और UK में कौन कौन और भारत में कितने हैं लगवागर रस्टी पर्टी में बात करो हैं तो नेस्नल पार्टी बगजी और बा कि पार्टी यां तो बाथ में हजारों हैं ढ grown up est ή Direction व्यवाचिन के दौरा रास्ती दल का माननेता प्रदान की जाती है। को चुनाओं में कितने परसंटेज बोट मिलेगा तो उसको उस कटेगरी में डाल दिया जाएगा। जैसे हाली में सबसे लेटेस्ट कौन सी पार्टी है जिसको क्या बात है आप लोग तो पूछने से पहले इस सारी चीज़ें रिकॉल है आप लोगों को ठीक है फिर आपने पढ़ा विचार धारा के आधार पे दलों के प्रकार कौन कौन से तीन प्रकार पढ़े लेटिस्ट राइटिस्ट एंड मध्यम बर्गी मिडवे जो दोनों को लेके चलने वाली है तो अब आप मुझे यह बता दो कि लेटिस्ट पार्टियां क्या होती है बेसिकली उनक्या इडिलोजी होती है उनकी और कोई इधर गल्स मैं इसी पर बात कर रहा था ना कि लेटिस्ट और राइटिस्ट क्या होते हैं कि एक कॉंसेप्ट कहां से निकल के आया और आज भी इंडिया में कुछ प्रजन्स है कुछ पार्टियों आप कहते होँगे कि यह लेटिस्ट के लोग हैं यह रक्षिनपंती लोग हैं और बीच में तो ऐसा हो गया कि left जैसे गाली की तरह हो गई, जिसको आप बोल दो कि leftist है, तो बाम पंती है और गाली हो गई थी, ख़़गे हो, बाम पंत को, जबकि बाम पंत origin में इतना गंदा नहीं है वो, वो बात करता है किसके लिए, समाज के सबसे हासिये पे जो लोग ह मैलाएं हैं, बच्चे हैं, दलित हैं, सोसी थैं, पेडित हैं, बंची थैं, उनके लिए बात करता है, गरीबों के लिए बात करता है, ठीक है, लेकिन फिर भी ऐसा क्या बजह थी, कि सुरुआत में तो कुछ राज्यों में कमनिष्ट पार्टियां सरकार चला रही थी, ले अलग राज्यों में बहुत एक्टिव थे लोग, लेकिन धीरे-धीरे-धीरे-धीरे क्या हुआ, इनका सब जगह से इनका अस्तित खतम होता गया, ऐसी क्या बजह थी, और जो दख्षिण पंती विचार धारा की पार्टियां थी, उनका प्रहत तो बढ़ता गया, आज भा पार्लेमेंट में इनकी सब बहुत आलोचना करते थे, कि यह काउबल्ट की पार्टी है, काउबल्ट, काउबल्ट समझते हो, काउबल्ट मतलब जहां गाय को कुजा की जाती है, जिस एरिया में, खासकर नॉर्थ इंडिया में, खासकर यूपी, बिहार, मध्यपरदेश, राजस्थान, नॉर्थ इंडिया में ही लिम्टेट पार्टी माना जाता था, माना जाता था कि इसका पैन इंडिया, मतलब पूरे होल इंडिया में इसकी पाचान या पहुच नहीं है, लेकिन आज वही पार्टी धीरे-धीरे-धीरे-धीरे मेहनत करके, दस साल से फत्ता म है ना बामन स्रीट चौमन स्रीट पचास स्रीट पे आगे थे लेकिन फिर से उन्होंने कमबैक किया और आज थोड़ा मजबूत विभक्ष की भूमिका नहीं भा रहे हैं है ना तो यहीं है डेमोक्रेसी की खुब सूर्ती एक टाइम पे तो मोधी एरा जो फस्ट था लब 2014 से डेमोक्रेसी की खुब सूर्ती यही है कि लोग एक पार्टी से ऊब जाते हैं और जब उब जाते हैं तो उनके पास एक दूसरा ओसन होना चाहिए और वह इंडिया में ओसन है यू भले आप दूसरी पार्टी को नहीं कसी दूसरी पार्टी को तो लेकिन बा keen ना कहीं जो सबसे बड़ा डाइंस अंडिये जिसकी सरकार अभी चल रही है कॉंग्रिस के लीडर सिप में सबसे बड़ा डाइंस UP Yeah जब युक्त को इंडिया इलाइंस बोला जा रहा है ब मुष्टा की प्राप्ती जब तक आप सरकारम नहीं होगे तब किसको उब इसलिए सरकार में आना बहुत ज़रूरी है तो और क्या बड़ा था में सिंगल पार्टी डिवल पार्टी हां हम यह समझ लें कि यह बाम पंथ और दक्षिण पंथ का कॉंसर्ट निकल के आया कहां से तो यह फ्रांस से निकल के आया था ठीक है सुरुवात में जब फ्रांस मे राजसाही सिस्टम था मोनार्की तो मैंने बताया था कि राजा के जो लिफ्ट साइड बढ़ते थे और वो हमेशा प्रोग्रेसिव थॉट्स की बात करते थे काते थे कि राजा की जो यह पॉलिसी है यह खराब है इसमें यह सुधार होना चाहिए गरीबों के लिए हिस्टोरिकल ग्लोरी की बात करते थे कि आज तो हम हैं ही जो हैं वह ऐसी बात करते हैं कि पहले इससे पहले जो समय था उसमें और ज्यादा अच्छे थे यह दक्षिन बंती मतलब अपनी हिस्टोरिकल ग्लोरी को खुब प्रमोट करते हैं जैसे बारत में अगर आप पूरते थे और जो यह बात करें कि पूराने मतलब जो उस टाइम पे पूराना हमारा इतिहास रहा है उसमें भारत ज्यादा मजबूत था जारा ज्यादा धनी था ज्यादा टेक्नॉलोजिकली एडवांस था कि सोने कि चुड़िया थी यह थाड़ समस्थर ठीक है आपको कौन समस्थर आपका फरस्ट यह वगल में ठीक है बास समझ मारी तो सोने की जडिया कहला लाती थी रिच कंट्री था भी स्वगुरू था तो यह सारी क्या है राइटिस्ट दक्षण पंधी विचार धारा की एक तरह से क्रेटेस्टिक से ठीक है ऐसी बाते जहां आपको दिखें तो आप मत जाओ तक जब दक्षण पंथ जला करा है और एक अब इंडिया में तो ऐसा अब यूरोप यूरोप में क्या होता है कि दक्षण पंधी विचार धारा की देखो सब जगह है सब जगह है चाहadian चाहिए अटारूरोप में तो मिक्स सब जगह पंधीया में प्री राशन जो यह चला था गरीब कल्यान गोजना अब यह तो एक्चुली बेसिकली लिफ्ट का कॉंसेट है कि जो बामपंथी विचारधारकी पार्टियां है वो लोग ऐसा काम करते थे लेकिन करक और रहा है जो सबसे बड़ी दक्षिनपंथी पार्टी है वो ऐसा काम कर रही है तो भारत में कुछ ऐसा डिवाइडव रहा नहीं कि यह राइट है समय समय पर सब एक दूसरे कि जो सिध्धान्त या जो तत्त उनको सत्ता प्राप्त करने में सहायक है उस सब अपना लेंगे ठीक है जैसके कॉंग्रेस को माना जाता है कि म ध्यंम्र्गी पार्टी है ठीक है एक ऐसा बड़ा और अर्गलाइशन है सब बांपंथ के लोग भी हैं जख्षन पंथ के लोग भी और कमिनिस्ट पार्टी हैं तो आपने माइष पर्टी इंडिया CPI CPIM दो पर्टियां थी CPIM धिर एक बनी CPIML अब M मतलब कमणिच पर्टी आफ इंडिया Marxist and कमणिच पर्टी आफ इंडिया Marxist-Leninist Marx और Lenin का नाम सुना है ना अब माक्स, काल माक्स बाम पंथ के एक तरह से सबसे बड़े प्रवर्तक वहीं से लिस्ट का उद्वा होता है समझो अब आपने पढ़ लिया है साइध पिछले समस्टर में काल माक्स काल माक्स पे ही आपका रिप्रेजेंटेशन भी तो था इसी लिए था कि ये बहुत important personality है आप इसको तो याद रखो और वो क्या बात करते थे वो historical study किये बेश जान economics अर्थवेस्था के आधार पे उन्होंने इतिहास का अध्यन किया और बताया कि कैसे एक बर्ग होता है जो सूसन करता है गरीब बर्ग का जिसको बोला बुर्जुवासी और जिसका सूसन होता उसको बोला प्लोरी तेरियेत बुर्जुवासी मिन्स बुर्जुवा और सर्वहारा आज की भासा में अगर समझे लो बुर्जुवासी मिन्स पूझी पती अमीर बर्ग, capitalist और सर्भारा मिल्स गरीब बर्ग लेकिन बाद में capitalism उसने कहा कि सिर्फ कोई जाती नहीं, कोई धर्म नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ दो class होते हैं ठीक है, दो class, लेकिन दो बर्ग होते हैं उसने कहा, लेकिन बीच में पूजी पतियों यानि capitalist ideology ने एक नया बर्ग बना दिया, मध्यम बर्ग, ठीक है, और ये मध्यम बर्ग जो आदमी है ना इधर का है ना उधर का है उसका जीवन, अगर actual में वो सर्भारा बर्ग के साथ ही मिल जाता ना, तो हो सकता था कि revolution हो जाता उनके हिसाब से, क्रांती हो जाती लेकिन उसकी तो पूझी पती बर्ग से मिलने के अवकात नहीं है, लेकिन आकांच्छा जरूर है, वो जाना वहीं चाहता है, वो बनना वहीं चाहता है और सर्भारा गरीब बर्ग से अपने आपको बड़ा दिखाता है, क्या रहे ये गरीब हैं, हम तो हम हैं, है न, ऐसा कुछ तो अब ये बहुत important था capitalist के लिए, capitalist society के लिए, कि इस बर्ग को बढ़ाओ, इससे क्या होगा, ये मदद करेगा, बरना पूझी पती तो मुठी बराएं, अब ये बर्ग भी मदद करेगा पूझी पतियों की, मध्यम बर्ग सफ़जादा मदद किसी करता है, अमीर बर्ग की क्योंकि सफ़जादा पर्चेजिंग पावर किसकी होती है, मध्यम बर्ग जादा प्रयास करता है, जैसे मालो पूझी पत्कियों ने कोई इंडस्ट्री लगाई, capitalist ने कोई इंडस्ट्री लगाई, उनके सामान खरीदे कौण, गरीब बर्ग तो क्या ही खरीदेगा, उसके जाओं, यहाँ चला जाओं, दुनिया घूम लो, सबसे ज़्यादा महत्वा कांशा वाला वर्ग, मध्यम बर्ग, और वही फायदा करता है, कुझी पती वर्ग को, क्योंकि वर्नाव सामान बेचेंगे किसको, और वो इसको कैसे फायजा देता है, वो थोड़ा-थोड़ा बैनर लगा, मध्यमर्ग भाग के घुज जाएगा अंदर, मॉल में जाके, खरीदो, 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 पूरा खरीदो, डिस्काउंट आ गया है, ठीक है, तो यह सब अपने सामान मेचने के तरीके, तो मैंने कुछ आपको लिखाया भी था इसमें, तो लिखो, थोड़ा लिख लो, अभी आपने क्या-क्या लिखा है, संख्या के अधार पे, विचारधारा के अधार पे, अब आप लिख लो, छेत्र के अधार पे, एक हेडिंगा लिख लो, भॉंगॉलिक अधार पर राजितिक दल, भॉंगॉलिक अधार पर राजितिक दल, भॉंगॉलिक अध भांगौली का धायर पर राजनितिक दल नमबर वन राश्टी दल और छेत्री दल हाँ नमबर वन राश्टी दल नमबर दो छेत्री दल ठीक है अब लिखो राजनितिक दलौ के कार है सत्ता प्रापी तो है कि समाऑज्य के अलग बरगों का रिप्रजेंटेशन करवाना समार में अलग लग भर्ग है नःना महिलाएं है दलित हैं अबी सी बर्ग है येस्टी बर्ग है जैनल अपर कास्ट बर्ग है लोवर क् doğru सारे लोग अब इनका रिप्रेजेंटेशन हो सबका यह जिम्मेदारी किसकी है राजितिक दलों की अब समस्या यह है कि अगर महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन पार्लियामेंट में या विधान सभावों में कम है तो इसके पीछे सबसे बड़े जिम्मेदार तो राजितिक दली है क्योंकि उस टिकट ही नहीं देते महिलाओं को उनको लगता है कि महिलाओं चुनाओं नहीं जिताएंगे इसलिए टिकट नहीं देते तो जब टिकट ही नहीं अब भारत में है तो पार्टी सिस्टम ही भारत में नहीं नोट आउट आप निर्दली चुनाओं भी लड़ सकते ह किसी दल से नहीं हो आप आप जाओ चनल लेकिन उसके लिए पार्लेमेंट में आप इधान सब्सक्राइब बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि जादा तर लोग बोट की साधर पर कर रहें इंडिया में दलों के अधर पर बहुत बार तो ऐसा हुआ है कि लोगों ने उनके एरि तो इसलिए उसको बोलते हैं लहर आ गई है ना लहर जैसे आपने सुनाओका मोदी लहर आ गई थी तो इन्हों नों यह नहीं देखा कि हमारी एरिया में कौन है गुंडा है बदमास है चोर है उचक्का है कौन खड़ा हुआ है बस उन्होंने क्या किया कमल दे मतलब सिंबल देखा और सीव सनेत्र तो देखा कि प्रधान मंत्री कौन बनेगा इसको मैं बोट दूगा तो इसलिए तो आपके पास तीसरा ओप्सन भी है निर्दली यह जो किसी दल में नहीं है लेकिन उसके लिए चुनाओ जितना बहुत कटिन होता है ठीक है कुछ लोग होते हैं जो कर आपने सुना होगा बहर से जितके गए हैं बड़े कट दावर नेता है ठीक है और कई सारे लोग जो निर्दली जीत के जाते हैं लेकिन वह depend करता है कि उनका उस एरिया में कैसा पकड़ा है कैसी पहूंच है कैसी उनका कारे कैसा है ठीक है हाँ यह जयकोए रह रहे हैं कि जब दवा थाद दवा रहेगा है ठीक है दूसरा लिखो हितों का एकी करण और हितों का संचेन करना हितों का एकी करण और हितों का संचेन करना हितों का एकी करण और हितों का संचेन करना सामाजी करण नमबर थर्ड सामाजी करण एबं लोगों को गतिसील बनाना सामाजी करण एवं लोगों को गत्सील बनाना और सबसे इंपोर्टेंट सरकार का फॉर्मेशन फॉर्मेशन आप गॉवर्मेंट सरकार बनाना या सरकार का निर्माड करना ठीक है सबसे महत्तपूर्ण यही है तमझे अब आप थोड़ासा लिखलो दक्षिन पंथ और माम बनत की बारे में तो हेडिंग टलो दक्षिन पंथी विचारा है अब ग्लीर हो जाओगे थोड़ा सा लिखो इसमें सामाने तह दक्षिन पंथ का आसे उस विचार धारा से है जो यथा इस्थिती की समर्थक होती है यथा इस्थिती वादी यथा इस्थिती वादी छीक है जो यथा इस्थिती की समर्थक होती है यथा इस्थिती क्या होती है मतलब जैसी विवस्था चल रही है जैसी कंडिसन है वो ऐसी ही बनी रहे अब अक्षिल में जब आप थोड़ा सा डिस्को डिटेल में देखोगे न तो हर आदमी के उम्र में हर आदमी के लाइफ में, पूरे लाइफ इस्पैन में अलग-अलग उम्र के पड़ाओं पे अलग-अलग वो कंडिसन्स को फॉलो करता है एक तरह से अलग-अलग विचार धारक फॉलो करता है जैसे आप लोग जिस उम्र में हो जवान लोग 30 साल की 35 साल की उम्र तक वो क्या होते हैं? विद्रो ही प्रगित की होते हैं कि ठीक नहीं है यह सब यह गलत क्यों हो रहा है? विद्रो कर दूँगा वो कर दूँगा, क्रांती कर दूँगा बदल दूँगा पुरा लेकिन जिस चेज में आपके पाइरंट्स चल रहे हैं मानलो खे मारत पिता उनको लगता है कि जैसा चल रहा है ठीक चल रहा है बदलाओ मत करो ज़्हादा इधर उठाफाइट मत करो इस लिए आपको भी रोगते हमों कि नहीं रहो तो सांतरो क्यों कि उम्र के साथ डर आ जाता है कि क्या पता जैसी इस्थिति है इसके बदलने के चक्र में पता चला करा तो चलने थे करा अच्छा है बहुत अच्छा कर देंगे बदल दोंगे ब्रस था आप कर दिए यह बद्दर इसलिए वो चाहते हैं वो एक यह था यसी तीवादी हो जाते हैं कि जैसा चलना है नो बेटा चलने दो बस इसी को तुम बना के रखो तो पस यह नहीं चाहते कि तुम बहुत रडिकल चेंज कर दो रात और रात जोंकि रडिकल चेंज में नुक्सान भी होता है जब आप रिडिकल चेंज करने जाओगे तो जरूरी नहीं है कि अच्छा ही हो, बुरा भी हो सकता है, जैसे बहुत सारे लोग चाते हैं कि बहुत जल्दी हम फूजी पती बन जाएं, अमीर बन जाएं, एक महीने में एक रात में इतना पैसा कमा लें, आप वो जो तरीके पनाएंगे, उसमें नुक्सान भी हो जाएगा, है ना, इसलिए मावाब समझाते हैं, पैरेंट्स या सीनियर समझाते हैं, कि धीरे धीरे, आराम से, और इस ती को मेंटेन रखो, वो आपको प्रमोट करते हैं कि नोकरी करो, ताकि तुहारी एक पर्मानेंट इंकम हो सके औ दौरान, अपने जवानी के दौरान बिद्रो ही नहीं हुआ, तो उसने फिर जीया नहीं है, उसने काटा है, ठीक है, तो जीवन जीना नहीं है, जीवन जीना और जीवन काटना, दो लग लग बाते, तो जीवन काटना नहीं है, यहां, बिद्रो होना चाहिए, लेकिन आप के causes आपके रीजिन बड़े होने चाहिए जैसे जेल जाना भी एक बड़ी प्राउड की बात है येस लेकिन पता चला आप चोरी के लिए जेल गए हो छिनाइती के लिए छण छण में जेल गए हो आप ये तो निक्रिश्टा है आप अगर जेल गए हो लोक कल्यान के लिए जन मानी नहीं रहे हो तो आपको पकड़ को जेल में डाल दिए तो यह अची बात है फ्राउड की बात है कि हम लोगों की help करने के लिए रोड़ बर मणा चाहते थे ओर प्रसासा नम को जेल में डाला है तो लंबे समय तक डालता भी नहीं है वह बस खतम करना चाहता है इस मोमे करते पाएगे और जेल में चलेगे ऐसे नहीं ठीक है बड़े रीजन्स बड़े कोजेश आगे लिखिए यह विशार धारा समाज में बिसेशा धिकारों का समर्थन करती है कौन सी दक्षिणपन की बिसेशा धिकारों की समर्थक है बिसेशा धिकारों की समर्थक जिसका क्या मतलब है अब जैसे समाज में कुछ वर्गों को ना अपने यहां फायदा है ऐसा आप देखोगे कि कोई बच्चा किस जाती में पैदा होगा किस धरों में पैदा होगा किस वर्ग में पैदा होगा यह क्या उसके हाथ में है नहीं लेकिन उसके हाथ में है नहीं लेकिन अगर वो गलती से किसी ऐसे जाती में पैदा हो गया इंडिया में जाती ज्यादा डॉमिनेंट ठीक है जाती गी बाद करेंगे अगर वह ऐसे ज पैदा हो गया जो समाज में सो कॉल्ड लोकास्ट कहे जाती हैं प्लेशिक है जिनके फैमिली जने जिनके पैरेंट्स ने वह निन्मतम ट्रीटमेंट जेला है या जेल रहे हैं अब पैदा हो गया वहां पे उसके साथ भी होगा होगा कि नहीं होगा कि अब और भी अब कुछ लोग ऐसे होंगे कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो तो called उचे जाती में पाइदा हो गए जिनके पास zero knowledge, zero achievement, लेकिन सम्मान उनका बहुत समाज में, कि फलाने जी आगे, फलाने जी आगे, सारा समाज जुक के नमस्कार कर रहा रहा है, अब वो बच्चा, वो सारा सम्मान, वो सारा जो विसेशा दिकार है, ऐसे ही मिल जाएगा उसको समझ रहे हो, तो ये तो injustice है ना, अब आपके हाथ में क्या था, क्या मेरे हाथ में था, कि किस जाती, किस दर्म में, किस जहां पैदा हो जाए यह तो है नहीं है ना तो ऐसे लोग ऐसे विसेशा धिकारों को बनाए रखने का प्रयास करते हैं कि जैसा है चलता रहे चलता रहे ठीक है आगे लिखो इस विचारधारा में स्वतंतरता और अधिकारों की बजाए समाज के स्वरूप को समाज के स्वरूप को सोपानिक सोपानिक मतलब हायार्की सोपानिक माना जाता है पद सोपान समझते हो एक हायार्की हायार्की का मतलब होता है कि जैसे एक ऐसा अब्यक्ति होगा जो नीचे होगा फिर वो मंदद करेगा किसी अपने बॉस को जैसे आपने इस कॉलेज का सब्सक्राइब की सबसे लोवर बरके आएंगे ग्रेड फोर के जितने भी कर्मचारी हैं प्यूंस हो गए गार्डनर हो गए वह सारे लोग है ना जो रिप् करेगा सीनियर कलर्क लेजकर सबसे इस उपर वाइले क्लक को रिकोड करेगा पिर वह जा जाके प्रिंसल को रिपोड करेगा ऐसी होती है एक uh hi akie बना हो ठीक है एसा कि समाज में है कि बहुत सारी निरम जातीयां उच जातीयां तो वह एक cry In Idaampag जखो फांसी वादी ना ज यॉजिवादी उपल लेक Caleb अ फऺर दक्षिन पंदे चाहां अप्ड शरी कि हम रहां उसके नेचे लिक्रें प्रोडबू की नजिवादी नाजिवादी रोडबू क्या होता है क्या है रोडबादी रोडबादी रोडवादी के पांसा वाधी इन तरफ यॉज अपर हर Yeas नाजी बात कहा था यह बताओ येस नाजी जर्मनी बोला जाता है ना फांसी बात था इटली में मुसॉलिनी इसका परवर तक है नाम सुना है बहुत बड़ा ताना सा दोनों बड़ा ताना सा ही हिटलर जर्मनी में और मुसॉलिनी इटली में ठीक है तो इनकी विचार दारा क्या थी ये रेसिस्ट सुप्रेमेसी की बात करते थे देखो अभी आप हमारे यहाँ जादत तर आप जातिगत भेदभाव देखते हो ना यूरोप और अफ्रीका निया की अमरीकन कंट्रीज में रेसिस्ट भेदभाव येस जैसे वो मानते हैं कि जो ब्राउन लोग है वो सबसे सुप्रीम लोग है जो वाइट वहाँ वही ब्राउन वह गोरे लोग वो सबसे सुप्रीम क्लास है ठीक है उनका डियने सबसे मौलब वो सर्वस्रेस्ट है जर्मन रेस के लोग यशा मांते हैं थे उस टाइम पर कि सिर्फ हमारी रेस ही सबसे सुप्रीम है बांकि सब यह निकिश लोग हैं थो हिटलर ने जर्मनी में किसको मारा था किस धर्व के लोग यहूदी जो आज बहुत मजबूत है कुछ टाइम भी बहुत मजबूत थे ऐसा नहीं था कि मजबूत नहीं थे समझे रहो अब उनकी एक्शुल में सत्ता प्राप्ति करने के तरीका था है तरीके अपनाए जाते हैं सासकों के द्वारा ऐसे हिटलर ऐसे नहीं था कि सत्ता कब जिया के बैठ गया हिटलर चुनाव रड़ता था और चुनाव जीतता था प्रापर बहुत बहुत के साथ समझे रहो कैसे उसने एक कहा कि जो यहूदी लोग हैं यह जो जर्मन लोग हैं इनकी सारी प्रापरटी को अपने अंडर में रख लिए क्योंकि वहां पे उस टाइम पे भी ज़्यादा धनी बर कौन था यहूदी यहूदी अभी बहुत धनी हैं जहां भी होते हैं ओ धनी होते हैं तो सारे बिजनेस सारे रिसोर्सेस सारी जॉबस एक तरह से किसके पास चली गई थी यहूदीयों के पास तो उसने जो जर्मन मौल के लोग थो उनके अंदर भावना जगाई कि यह तुम्हारा हिसा खा रहे हैं यह तुम्हारे दुस्मान है तो सबसे बड़ी तुम्हारा भला कब होगा तुम गरीवी से मुक्ति कप आओगे विरोजगारी से मुक्ति कप आओगे जब इनको मार के भगाना पड़ेगा तो इनको मार के भगाएगा कौन मैं तो बोट मुझे दो तो लोगों ने कहा अरे मैं ऐसे मतलब हिटलर तो लोगों ने हिटलर को बोट दिया और हिटलर ने फिर ओइसा कर दिया 60,00,00,00,00 यहोडियों को मारा और बाकी जो बचे हुए थे जो बचे सोचो वो भाग गया सब जब भाग जाएंगे तो उनकी प्रोपर्टी उनके घर उनकी प्रोपर्टी तो मिली जाएगी अब भारत पाकिस्तान का भी भाजा नहुआ तब यह ऐसे हुआ जब पाकिस्तान बन गया पाकिस्तान से भाग के बहुत लोग आये थे आपने कहानी सुनिये न इसलिए उनको भ जैन, इसाई, इनके उपर अटैक सुरू हो जाते हैं, हम लें, क्यों? क्योंकि यह भाग जाए यहां से, जब भाग जाएंगे तो इनकी संफत्ती मेरी हो जाएगी, तो वो को रहता है, अगल बगल के लोग ही करते हैं, जिसके घर में इसका बगल में घर है, वो चाहेगा इस इनको भगाया गया, अब उस टाइम पर बड़े-बड़े लोग, आज के जो, जैसे आपने दिलीप कुमार का नाम सुना होगा, एक बहुत बड़े लॉयर थे सुप्रीम कोट के, राम जट हुलानी, इनका नाम सुना होगा, बहुत सारे लोग, आटवानी जीत, जो आज है वो भी, सब इनके पैरेंट्स सब वहीं से भाकिया आए थे, ऐसा नहीं किये लोग, आज सब इनके पास घर नहीं था, जमीन नहीं थी, भाग रहे थे, ये बेल सिटेड लोग थे, बहुत बड़े लोग थे, बड़ा नाम था इनका, लेकिन भगा दिये गए वहां से, ठीक आज ब्यक्ति बहुत जादा ब्यक्ति बादी हो गया है, इंडिविजिल हो गया है, आपके घरवाले भी काते हैं कि बटा अपने भी खोकस करो, अपना ध्यान दो, अपना केरे बनाओ, भाग की दुनिया सब वेकार, लेकिन आपके रहने लाएंग, अगर समाज ही नहीं र तो रोटी छीन ले जाएगी, घर जला दिये जाएंगे, और कपड़े उतार लिये जाएंगे, बास उन्यारी, तो रोटी कपड़ा माकान की चिनता तो हो, लेकिन उसके साथ साथ हमारा समाज, हमारा देश भी ऐसा रहे कि जहां हम जी सकें, रह सकें, पता चला पूरा जीवन कि मास्क्राइब डेता को कपड़ा माकान आ अगया, मैं छिनने वाले आ गए, रोटी चनने तुमारी लें तुम्हारा बिजनेस चिन लिए तुम्हारा ब्यापार चिन लिए तुम्हारा घर चिन लिए घर जला दिए कपड़े उतार लिए बोले जाओ निकलो जासे कहां जाओगे आप ऐसे बहुत सारे लोग हैं इंडिया में और इंडिया में का इंडिया में भी हैं पुरी दुनिया में जिनके पास अपना घर नहीं है जिनके पास किसी देश की नगरिक्ता नहीं है सोचो वो किसी देश के स्टिजान ही नहीं है होमलेस स्टेटलेस लोग ऐसे घूम रहे हैं बस बहुत सारी चीज़ें आपको यूँ ही मिल गई है जैसे आप भारत में पैदा हो गए भारत की नागरिकता मिल गई है ऐसे ही जिसको नहीं मिली है और सोचो कितना प्रयास कर रहा है भारत की नारिक्ता मिल जाए एक बार किसी बांगलादेशी से पूछना जो घुस्पैट करके इंडिया में आना चाहता है किसी पाकिस्तानी से पूछना या कि ऐसे लोग जो छुप छपा के रह रहे हैं और पाकिस्तानी यह Lt, बांगलादेशी के मतलब यहां पे मुसलमानी आ रहे हूं। तक आप में हैं। नहीं लोगों को नारिक्टा देने का लानूम लाएदि भारसकार नी कि ये जो चुप चाप से भाग के इंडिया में रह रहे हैं और विचारे बहुत जगा उनका सुस्रन होता है तो ऐसे लोगों को नागरिकता दे दो इसलिए कानूनायत है ठीक है तो बहुत सारी चीजे आप लोगों को तो आप बस उसकी कदर नहीं करते जैसे आपके पास घर म्हानी नहीं है तो आप उनसे कितना आगे निकल गए पिर आपके पास आपकी फैमिली है मतलब आपका अगर कोई कोई प fouls n Erm कोई दिवाट नहीं कि ठीक हो जाएगा आपके पास हापका अपना घर है आपको यह भरोसा नहीं है मतलब यह अंसे इंझ तो यह छोटी चीज़े नहीं है कि सुद्धहवा मिल जा रही है आप्को आप अलूट कर दिये हो लग बात है यहां पे लेकिन नेचर ने तो आपको दिया ही हुआ है सुद्धावा सुद्धपानी तो इन चीजों के भी अगर आप इन चीजों को सोचेगे ना थोड़ा सा खुसी महसूस होगी क्या रे इतना कुछ तो मिला हुआ है हमेशा क्या होता इनसान कुछ प्राप्त करने के चक्कर में डिप्रेश रहता है कि यह नहीं मिला वो नहीं मिला वो नहीं मिला अरे जो बिला है वो भी देख लो एक बार खुसी महसूस होगी आपको तो उन लोगों ने कुछ ऐसा काम किया होगा कि उनकी नारिक्ता छीन ली गई ठीक है अब जैसे बहुत सारे हमारे ही देश के लोग जो भारत का पैसा बैंकों का पैसा लेके भाग गए ठीक है बहुत सारे देशों में जो ऐसा करते हैं ना उनकी नारिक्ता खत्ब कि विज वह लोग नारिक्ता खरीद लेंगे ठीक है ऐसे लोग के पास इतना पैसा वो देश खरीद लेंगे कुछ लोग ऐसा कर भी रहे हैं छोटे-छोटे आई-लैंड खरीद रहे हैं करें कि मेरा खुद का देश उनके पास आई तरह एक तमिल नाडू का इंसान तमिल नाडू के ए लेकिन वह भाग के गया है सेंट्रल अमरीका में और एक देश बना दिया उसका नाम रखा है कैलासा और कहता है कि दिस इदर फस्ट हिंदू नेशन यह पहला हिंदू रास्ट है कैलासा के नाम से चीक है उसने एक आई-लैंड खरीद लिया है और इंडिया में रहते हुए लेकिन वह अपना एक देश चला रहा है वहां अब वह कई बार युनाइटेट नेशन में जाके अपना अप्लिकेशन दिया कि हमको मिंबर्शिक दे दो यहां की क्योंकि हम भी एक देश है हमारा एक देश है आई-लैंड कैलासा पूरा उसका मंत्रिमंडल ऐसारी चीज़े तो भारत सरकार से इनोटेट नेशन में पूछा कि ऐसा कुछ हुआ था गया आप जानते हैं इन लोगों को कि कौन है कि फस्ट हिंदू नेशन की बात कर रहे हैं कैलासा बना रहे हैं गूगल में आप लोग उसके बारे में पढ़ना सुनना बहुत अच्छी स्टोरी है ठी ऑफ करते बाटा